Hey guys, welcome to Anu Amaya skin care. Friends, summer चल रहे हैं और ये सीज़न आपकी स्किन का टाइप कुछ भी हो, हम सब के लिए काफ़ी ज़्यादा टफ होता है। सभी की स्किन ऑयली हो जाती है, चाहे आपकी स्किन नॉर्मल हो या ड्राई हो, वो भी इस टाइम ऑयली ही लगती है। फेस पे excess oil की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, आपके रोम छिद्र हैं वो काफ़ी बड़े हो जाते हैं जो देखने में अच्छे नहीं दिखते हैं। इससे एक्सेस sweat यानी पसीने की प्रॉब्लम भी बढ़ जाती है, स्किन डल लगने लगती है और अगर आपकी स्किन ऑयली है फिर तो पिंपल्स और एक्ने की प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही सिंपल सा फेस पैक लेके आई हूँ जो हम मुल्तानी मिट्टी से बनाने वाले हैं। या स्किन को डीप क्लेंस करती है, excess oil रिमूव करती है, पोर्स को टाइट कर देती है, साथ ही स्किन का पीएच बैलेंस भी करती है, सनबर्न रिमूव करने का भी काम करती है। तो चलिए देख लेते हैं इसको किस तरह से प्रिपेयर करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हमको वन टेबल स्पून मुल्तानी मिट्टी चाहिए होगी और इसमें जो हम सेकेंड इंग्रेडिएंट इस्तेमाल करने वाले हैं वो है सैंडलवुड पाउडर, मीन्स चंदन पाउडर। या स्किन को कूलिंग इफेक्ट देता है, साथ ही इसकी स्मेल, वाह, मुझे तो इसकी स्मेल ही बहुत ज़्यादा पसंद है। साथ ही फेस पे डार्क स्पॉट्स की प्रॉब्लम को ख़त्म करता है और excess oil को भी रिमूव करता है। आपकी स्किन पे अगर एजिंग साइंस आने शुरू हो गए हैं, वो फाइन लाइन की तरह भी हो सकते हैं या फिर रिंकल्स की तरह भी हो सकते हैं, ये उनको कंट्रोल कर लेता है। और इसमें थर्ड इंग्रेडिएंट हम मिलाएंगे टर्मरिक यानी हल्दी। ये हम हाफ टेबल स्पून लेंगे। मैंने कस्तूरी हल्दी ली है, मैं इसको हाफ टेबल स्पून ऐड कर रही हूँ, लेकिन अगर आप किचन के इस्तेमाल करते हैं तो वन पिंच से ज़्यादा इस्तेमाल मत करिएगा। टर्मरिक काफ़ी सालों से स्किन के लिए इस्तेमाल होती आई है, मीन्स राजा महाराजा के टाइम से ही इसको इस्तेमाल किया जाता रहा है। ये एंटीबैक्टीरियल, एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ से भरपूर होती है, आपका रंग निखारने का काम करती है। फोर्थ एंड लास्ट इंग्रेडिएंट हम इस्तेमाल करेंगे वो है रोज़ वाटर। रोज़ वाटर हमको उतना ही ऐड करना है कि इसकी कंसिस्टेंसी सही आ जाए। फ्रेंड्स, रोज़ वाटर हम सबको पता है नेचुरल टोनर का काम करता है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और कम से कम 15 मिनट्स के लिए फेस पे अप्लाई कर लीजिए। 15 मिनट्स के बाद आप इसको नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए। अगर आपने किचन की हल्दी इस्तेमाल की है तो आप गुनगुने पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, because वो थोड़ा सा कलर आपके फेस पे दे देती है। वीक में सिर्फ दो बार आप इसका इस्तेमाल कर लीजिए। समर्स के कोई साइन आपके फेस पे नहीं आने वाले हैं और आपके स्किन तरोताज़ा बनी रहेगी। साथ ही ये डलनेस को रिमूव करेगा और आपकी स्किन को फ्रेश फ्लॉलेस लुक देगा। सो फ्रेंड्स, एक बार इस्तेमाल करके ज़रूर देखिएगा। वीडियो अगर आपको ज़रा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. Bye bye.